नमस्कार बच्चों, हिंदी की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। प्यारे बच्चों, देखिए हमारा पाठ नौ चल रहा है, अर्थात हम पाठ नौ का रिवीजन कर रहे हैं, जो कि पाठ का नाम है सच्ची मित्रता। तो इस पेज का हम पृष्ठ संख्या उनसठ पढ़ चुके हैं और पृष्ठ संख्या साठ भी पढ़ चुके हैं, ठीक है। और आज हम पेज इकसठ पढ़ेंगे। तो बच्चों <clears throat> देखिए, चार दोस्त होते हैं, चारों में गहरी मित्रता होती है। कौन कौन दोस्त है वे? चूहा, कछुआ, हिरण और कौवा। और चार चारों दोस्त हर रोज़ सुंदरवन में नदी के किनारे कोमल घास में, मुलायम घास में खेलने जाते हैं। सारा दिन गपशप करते हैं और शाम होने पर अपने अपने घर आकर सो जाते हैं। उनका हर रोज़ का प्रतिदिन का यही कार्य है, यही रूटीन था। वे हर रोज़ सुबह होते ही नदी के किनारे जाते, गपशप मारते, आपस में बातें करते, मौज मनाते, खुशी मनाते और शाम होने पर घर आ जाते थे। लेकिन एक दिन क्या हुआ, एक दिन वहाँ पर हिरण नहीं पहुँचा। <clears throat> तीन दोस्त पहुँच गए और हिरण वहाँ पर नहीं पहुँचा। तो तीनों दोस्तों को चिंता हुई कि हिरण क्यों नहीं आया। तो कछुए ने कहा, ज़रूर गड़बड़ है, हिरण ज़रूर किसी मुसीबत में फंसा होगा। तो उनकी बात सुनकर के कौवे ने कहा कि ठीक है, तुम दोनों यहाँ रुकिए और मैं हिरण का पता लगाता हूँ। तो कौवा जल्दी से उड़कर गया और उड़कर सारे जंगल का चक्कर लगाने लगा। तो एकदम से उसकी नज़र हिरण पर पड़ी। वह भागकर हिरण के पास गया। तो उसने क्या देखा, हिरण जाल में फंसा हुआ है। कौवे ने हिरण को जाल में फंसा हुआ देखा, ठीक है। तो हिरण को देखकर, कौवे को देख करके हिरण रोने लगा। तो कौवे ने कहा, मित्र घबराइए मत, मैं अभी चूहे को बुला कर लाता हूँ, चूहा तुम्हारा जाल काट देगा और तुम जाल से, जाल की कैद से छूट जाओगे। तो वह जल्दी से कछुए को और चूहे को बुला लाया और चूहे ने फटाफट से जाल काट दिया और हिरण जो है जाल से मुक्त हो गया। ठीक है बच्चों, तो ये था हमारा पेज उनसठ और साठ। आइए शुरू करते हैं पेज इकसठ। तब भी वहाँ शिकारी आया। जैसे ही जाल कटा तो वहाँ पर शिकारी पहुँच गया। उसने जाल कटा देखा, वह हिरण के पीछे भागा, परंतु हिरण को नहीं पकड़ पाया। अब शिकारी ने देखा कि जाल कटा हुआ है और हिरण जाल में नहीं है, तो शिकारी दोबारा से हिरण को पकड़ने के लिए भागा, लेकिन हिरण उसकी पकड़ में नहीं आया, क्योंकि हिरण तो तेज़ भागता है।
तो अब दोबारा उस हिरण उसकी पकड़ में आया ही नहीं। चूहा दौड़कर पेड़ के पीछे सब छिप गया और चूहा भाग, चूहा भागा और वह भागकर पेड़ के पीछे छिप गया और कौवा पेड़ पर बैठ गया। कौवा भी उड़कर पेड़ पर बैठ गया। फंसा कौन? कछुआ। क्यों फंसा? क्योंकि कछुए की चाल धीमी होती है, वह धीरे धीरे चलता है। तो कछुआ अपनी धीमी चाल से चलने लगा, उसे छिपने का मौका ही नहीं मिला। अब शिकारी ने सोचा कि आज तो हिरण बच गया, चलो कछुए को ही पकड़ लेता हूँ। तो शिकारी ने सोचा कि आज हिरण बच गया, हिरण तो दोबारा पकड़ में नहीं आया, चलो अब मैं कछुए को ही पकड़ लेता हूँ। ठीक है, उसने कछुए को पकड़कर अपने थैले में डाल लिया। उसने कछुए को पकड़ लिया और कहाँ डाल लिया? अपने थैले में। कछुए को पकड़ करके उसने थैले में रख लिया। तो देखिए, कछुए के पकड़े जाने से तीनों तीनों दोस्त बहुत दुखी हुए। जब कछुए को, शिकारी ने कछुए को पकड़ लिया तो अब वो तीन दोस्त, दूसरे तीन दोस्त दुखी हुए। कौन कौन? हिरण, चूहा और कौवा। अब भी तीनों परेशान हो गए कि अब हमारा मित्र कछुआ पकड़ा गया। तो वे कछुए को बचाने का उपाय सोचने लगे। उन्होंने सोचा कि किसी ना किसी तरह कछुए को बचाया जाए। ठीक है, तभी हिरण को एक उपाय सूझा। तो उपाय मीन्स तरीका। तभी हिरण के मन में एक उपाय आया, एक तरीका आया। उसने अपना उपाय सबको बताया। तो उसने अपना तरीका तीनों दोस्तों को बताया। उपाय के अनुसार हिरण शिकारी के रास्ते में आंखें बंद करके लेट गया और मरने का अभिनय करने लगा। ठीक है, तो क्या हुआ, क्या किया हिरण ने? जिस रास्ते से शिकारी को जंगल से वापस जाना था तो उस रास्ते पर हिरण लेट गया, मरने का नाटक करके कि वो मरा मरा हुआ है। और उसने मर, मतलब रास्ते में लेट गया और मरने का अभिनय करने लगा, मरने का नाटक करने लगा। जब शिकारी ने रास्ते में हिरण को लेटे देखा तो शिकारी ने क्या किया, कछुए जिस थैले में कछुआ था वह कछुआ उसने रख दिया और हिरण के पास आने लगा। और जिस थैले में उसने कछुए को पकड़ रखा था उस थैले को तो एक तरफ रख दिया और हिरण के पास पहुंचा। बस फिर क्या था, इतने में चूहे ने जल्दी से अपने तेज दांतों से थैला काट दिया। इतने में भागकर चूहा आया, चूहे ने तेज दांतों से थैला काट दिया। कछुआ झटपट थैले से बाहर निकला और झाड़ियों में छिप गया। कछुआ जल्दी से, झटपट में जल्दी से थैले से बाहर आया और कहाँ छिप गया? झाड़ियों में। इससे पहले कि शिकारी हिरण के पास पहुंचता, हिरण उठा और छलांगे मारता हुआ जंगल में चला गया। ठीक है, तो क्या हुआ इतने में उन्होंने सोचा कि हिरण उठ गया। जब उसको हिरण को पता लग गया कि कछुआ थैले से बाहर निकल गया और झाड़ियों में छिप गया तो हिरण उठ गया और छलांगे मारता हुआ जंगल में दूर चला गया। अब शिकारी ने हिरण का पीछा करना छोड़ दिया, क्योंकि वह दूर जा चुका था। अब शिकारी हिरण को नहीं पकड़ सकता था। उसने अपना सिर पीट लिया। अब शिकारी को न तो हिरण पकड़ में आया शिकारी की और न कछुए को ही पकड़ सका। तो वह परेशान होकर के उसने उसने अपने सिर में हाथ मारा, अपने सिर सिर को पकड़ ला, पीट लिया, सिर को पकड़ा पकड़ा। अब शिकारी समझ गया कि चारों की वजह से वह बेवकूफ़ बन गया है। बेवकूफ़ को क्यों होता है? मूर्ख। अब उसकी समझ में आया कि उन चारों दोस्तों की वजह से या चारों दोस्तों ने मुझे मूर्ख बना दिया, मुझे बेवकूफ़ बना दिया। ठीक है बच्चों? तो देखिए इस पाठ से क्या सीख मिली कि जीवन में कुछ सच्चे मित्र बनाने चाहिए। तो हमें, हम हमेशा मित्र कैसा बनाना चाहिए? सच्चा मित्र, जो मुसीबत में हमारा साथ दे। हमें कभी भी कपटी मित्र का साथ नहीं करना चाहिए। कपटी आदमी को कब, कपटी को कभी भी दोस्त नहीं बनाना चाहिए। यदि चारों मित्रों में गहरी मित्रता नहीं होती, चारों दोस्त गहरे मित्र नहीं होते, गहरी दोस्ती नहीं होती तो हिरण भी मारा जाता और कछुआ भी मारा जाता। ये चारों दोस्त गहरे थे, चारों में सच्ची मित्रता थी और सबने आपस में एक दूसरे की मदद की और किसी को भी शिकारी के हाथों नहीं पकड़ने दे दिया गया। ठीक है बच्चों? तो देखिए मेरी भी आपसे यही उम्मीद आशा है कि कभी भी ऐसा दोस्त मत बनाइए। दोस्त हमेशा ऐसा बनाइए जो सहायता मुसीबत में, संकट में हमारा साथ दे। दोस्त कभी भी ऐसा नहीं होना चाहिए कि कोई हमारा सुख में तो साथ दे और जब हमारे पास किसी प्रकार का संकट आए उसमें हमारा साथ छोड़ दे। ऐसा कभी भी नहीं होना चाहिए। ठीक है बच्चों? तो मुझे आशा है कि आपको ये लेसन अच्छी तरह से समझ आ गया होगा और इसके क्वेश्चन आंसर भी मैंने भेज रखे हैं, आपने अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिख रखे होंगे और सभी बच्चे अपनी कॉपियाँ चेक करवाएंगे। इस पाठ को दोबारा से पढ़ेंगे। कल हम इस पाठ के प्रश्न उत्तर रिवाइज करेंगे और मैं आपसे इस पाठ में से प्रश्न भी पूछूंगी। ठीक है बच्चों? तो ये था मेरा आज का पाठ नौ जो हमने पढ़ लिया, हमारा पाठ नौ पूरा हो चुका। ठीक है, और कल हम इसके प्रश्न उत्तर और शब्द अर्थ दोहराएंगे। ठीक है बच्चों? तो धन्यवाद। शुभ।